हे दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे मध्यकाल की चित्रकला के बारे में चर्चा करूँगी। मध्यकाल की चित्रकला से मेरा तात्पर्य पाल शैली, जैन शैली, अपभ्रंश शैली, गुजरात शैली, ये शैलियाँ हैं। मध्यकाल की चित्रकला से तात्पर्य। मध्यकाल को दो भागों में डिवाइड किया गया था, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। तो आज मैं आपसे मध्यकाल की चित्रकला और मध्यकाल के बारे में डिटेल में चर्चा करूँगी। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं मध्यकाल की चित्रकला। ये बात है छठी शताब्दी और सातवीं शताब्दी में जब अजंता की चित्रकला अपनी चरम सीमा पर थी, लेकिन इसके पश्चात ये अचानक लुप्त हो गई, गायब हो गई। इसके जीवित रहने का कोई खास लक्षण नहीं मिला, कोई खास प्रमाण नहीं मिला। एक्चुअली बनना बिगड़ना तो ये संसार का चक्र है। जो चीज़ जन्म लेती है वो मरती ज़रूर है, जो जाती ज़रूर है, नष्ट ज़रूर होती है। इंसान है, इंसान ने जब जन्म लिया है तो एक दिन उसे जाना भी ज़रूर है। जैसे ही कोई चीज़ उत्पन्न होती है तो वो नष्ट भी होती है, लेकिन कोई भी चीज़ जब उत्पन्न होती है तो नष्ट एकदम नहीं होती है, वो धीरे धीरे जाती है, जाते जाते जाती है और एकदम नहीं ख़त्म होती है। ऐसे ही ये था कि अजंता के बाद जो बौद्ध चित्रकला थी वो लुप्त हो गई और उसके लुप्त होने का कारण, मेन कारण ये था कि बौद्ध भिक्षुओं में विलासता आ गई थी, जिसके कारण जनता में बौद्ध धर्म के प्रति श्रद्धा कम हो गई थी और फिर से ब्राह्मण धर्म पनपने लगा था। पहले एक्चुअली क्या था, बौद्ध धर्म को अपनाने से पहले बौद्ध धर्म को लोगों की जनता में बौद्ध धर्म के प्रति mahatma buddha के कारण बहुत श्रद्धा हो गई थी। उससे पहले, बौद्ध धर्म से पहले भारत में ब्राह्मण धर्म को पनप रहा था, ब्राह्मण धर्म को मानने वाले लोग बहुत थे। तो ब्राह्मण धर्म था तब बौद्ध धर्म से पहले, लेकिन जब महात्मा mahatma buddha आ गए थे तो उन्होंने उनके उपदेशों से, उनकी बातों से प्रेरित होकर लोगों ने बौद्ध धर्म को अपनाना स्टार्ट कर दिया था, बौद्ध धर्म की ओर रुख कर लिया था। और ये जो सम्राट अशोक थे, इन्होंने भी बौद्ध धर्म का बहुत प्रचार किया। इवन श्रीलंका में बौद्ध भिक्षुओं को भेजा था, बौद्ध वृक्ष के साथ भेजा था। तो इन्होंने बहुत बौद्ध धर्म का प्रचार किया था और भारत में ब्राह्मण धर्म कम हो गया था, बौद्ध धर्म बहुत हो गया था। लेकिन जब बौद्ध भिक्षुओं में बौद्ध बौद्ध भिक्षुओं में विलासता आ गई तो जनता उस पर से विश्वास थोड़ा कम हो गया और जब विश्वास कम हो गया तो उसका मानना लोगों ने बौद्ध धर्म की ओर रुख करना कम कर दिया। तो बौद्ध, भारत में बौद्ध धर्म कोई ज़्यादा मानने वाले लोग थे नहीं, इसीलिए ये लोग श्रीलंका, जापान, अफगानिस्तान, तिब्बत, मध्य एशिया, ये ऐसे स्थानों पर चले गए जहाँ लोग बौद्ध धर्म को बहुत अधिक मानते थे। इवन आज भी काफ़ी जगह बौद्ध धर्म को माना जाता है।
अजंता के कुछ कलाकार जो बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं थे, दैट मीन्स जो कलाकार थे वो बौद्ध भिक्षु नहीं थे, उन्होंने ब्राह्मण धर्म से प्रेरित होकर, क्योंकि जो कलाकार होता है वो किसी भी धर्म का नहीं होता, वो किसी भी, वो हर चीज़ से रिलेटेड पेंटिंग करता है, वो आ, किसी भी चीज़ से रिलेटेड चित्र बनाता है। जैसे एम एफ हुसैन थे, एम एफ हुसैन ने हर चीज़ से रिलेटेड चित्र बनाए थे, ना वो मुसलमान थे ना वो हिंदू, वो एक कलाकार थे और कलाकार अपने नज़रिए से हर चीज़ को देखता है और हर अपने नज़रिए से उस चीज़ को अपने हिसाब से अपने नज़रिए से उसे ढालने की कोशिश करता है। तो कलाकार थे वो, ना तो वो बौद्ध बौद्ध भिक्षु थे और ना ही वो ब्राह्मण धर्म को मानने वाले थे। तो जब बौद्ध भिक्षु चले गए तो उन्होंने ब्राह्मण धर्म से प्रेरित हुए और ब्राह्मण धर्म से प्रेरित होकर ब्राह्मण धर्म से प्रेरित होकर कला का सृजन किया। उनसे रिलेटेड पेंटिंग्स, उनसे रिलेटेड भित्ति चित्र, उससे रिलेटेड मूर्तियां बनाने लगे, जो कि हम एलोरा में देख सकते हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण एलोरा में देखा जा सकता है। इस समय मूर्ति, शिल्प, वास्तुकला, दैट मीन्स उसने बहुत उन्नति कर ली थी। बहुत मंदिर बनवाए गए, भव्य मंदिर बनवाए गए, मूर्तियां बनवाई गई जो ब्राह्मण धर्म से, हिंदू धर्म से संबंधित थीं। लेकिन जो आक्रमणकारी थे, जिन्हें हम यवन बोल सकते हैं, यवन आक्रमणकारियों ने सब कुछ नष्ट कर दिया और कुछ अवशेष ही बचे जिन्हें हम आज देखते हैं। तो हम बात कर रहे थे मध्यकाल के बारे में। मध्यकाल को दो भागों में डिवाइड किया गया था, पहला था पूर्व मध्यकाल और दूसरा था उत्तर मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल दैट मीन्स 600 से 1100 ईस्वी के टाइम का जो समय पीरियड था उसको हम पूर्व मध्यकाल कहते हैं। पूर्व मध्यकाल दैट मीन्स मध्यकाल से पहले का समय, जो 600 से 1100 ईस्वी के बीच का समय है, जिसे पूर्व मध्यकाल बोला गया। इसी पूर्व मध्यकाल में, इसी पूर्व मध्यकाल के प्रारंभ में एलिफेंटा, एलोरा, बाघ, बादामी इन गुफाओं का निर्माण हुआ। और इसी काल में कुछ ग्रंथों की भी रचना हुई थी, जैसे मार्कंडेय मुनि ने लिखा है विष्णु धर्मोत्तर पुराण, जिसकी रचना छठी शताब्दी में हुई थी। ये मैंने आपको कला के पहले चैप्टर में भी पढ़ाया था, जिसका नाम था कला चित्रकला में मैंने आपको ये ये विष्णु धर्मोत्तर पुराण के बारे में बताया था कि विष्णु धर्मोत्तर पुराण के तीसरे खंड में ये मार्कंडेय मुनि ने लिखा था और इसके विष्णु धर्मोत्तर पुराण के तीसरे खंड में अध्याय पैंतीस से लेकर, कहीं चौंतीस भी होता है, चौंतीस से लेकर या पैंतीस से लेकर तैतालीस तक, यानी नौ अध्याय हैं जो जो चित्रसूत्र में चित्रसूत्र में हैं। दैट मीन्स चित्रसूत्र नौ अध्यायों में विभक्त है विष्णु धर्मोत्तर पुराण के तीसरे खंड में। इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है exam में।
कि विष्णु धर्मोत्तर पुराण किसने लिखा और विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चित्रसूत्र कितने खंडों में विभक्त है। तो विष्णु धर्मोत्तर पुराण मार्कंडेय मुनि ने लिखा था छठी शताब्दी में और ये विष्णु धर्मोत्तर पुराण के तीसरे खंड में चित्रसूत्र का वर्णन है और चित्रसूत्र नौ अध्यायों में विभक्त है। और जैसे कि बाणभट्ट है, बाणभट्ट का हर्षचरित था, कादम्बरी है, आचार्य दंडी ने लिखा था दस कुमार चरित्र, इस प्रकार के काफ़ी ग्रंथों की रचना हुई थी पूर्व मध्यकाल में, जो 6000 से 1100 ईस्वी के बीच का जो पीरियड है, छः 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 सौ से 1100 ईस्वी तक का टाइम, वो पूर्व मध्यकाल कहलाता है। उसके बाद आते हैं उत्तर मध्यकाल। पहले मध्यकाल टू पार्ट्स में डिवाइड था, उत्तर मध्यकाल और पूर्व मध्यकाल। अभी हम बात कर रहे थे पूर्व मध्यकाल की, तो अब आगे चलते हैं उत्तर मध्यकाल के बारे में। उत्तर मध्यकाल दैट मीन्स जो 1100 से 1500 ईस्वी तक का जो टाइम था वो उत्तर मध्यकाल कहलाता है। उत्तर मध्यकाल में बहुत ग्रंथ लिखे गए थे, जैसे कि अभिलषा अभिलषितार्थ चिंतामणि, अभिलषितार्थ चिंतामणि, मैं इसलिए इसको बार बार बोल रही हूँ क्योंकि इसको प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो जाती है समटाइम्स। अभिलषितार्थ चिंतामणि जो सोमेश्वर ने लिखा था, सोमेश्वर ने इसकी रचना की थी, विल्लण थे, उन्होंने कर्ण कर्ण सुंदरी की रचना की थी, व्रत कथा मंजरी की रचना की थी क्षेमेंद्र ने, जो एक कश्मीरी पंडित थे, तृष्ट सलाखा जिसकी रचना हेमेंद्र ने की थी, और सोमदेव जिसकी रचना करित कथा सरित सागर जिसकी रचना सोमदेव ने की थी, सोमदेव ने कथा सरित सागर लिखा था। तो ये जो मैंने आपको बताए हैं ये सब आपको लर्न करने पड़ेंगे क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है exam में कि कर्ण सुंदरी किसने लिखा है, या व्रत कथा मंजरी किसने लिखा है, या कथा सरित सागर की रचना किसने की थी, या अभिलाषितार्थ चिंतामणि किसने लिखा है। तो इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है exam में। तो इन सब जो ग्रंथ हैं, इन ग्रंथों में चित्रकला संबंधित साहित्य की रचना हुई थी। चित्रकला का उल्लेख इन ग्रंथों में मिलता है। उत्तर मध्यकाल की चार प्रमुख शैलियां थीं, जिन शैलियों के बारे में मैं आपसे बात कर रही थी। उत्तर मध्यकाल की थी ये चार शैलियां, जो पाल शैली थी, जैन शैली थी, गुजरात शैली थी, अभ्रंश शैली थी। ये जो शैलियां थीं ये उत्तर मध्यकाल की चार प्रमुख शैलियां कहलाती हैं। तो इस तरह का भी क्वेश्चन आ जाता है कि उत्तर मध्यकाल में कितनी शैलियां प्रचलित थीं या उत्तर मध्यकाल की कौन सी चार शैलियां हैं। तो पाल शैली, जैन शैली, अभ्रंश शैली, गुजरात शैली, ये जो शैलियां हैं ये उत्तर मध्यकाल के यानी 1100 से 1500 ईस्वी के बीच में चल रही थीं।
वैसे ये शैलियाँ अगर हम पढ़ते हैं इन शैलियों को तो ये सभी शैलियाँ एक जैसी हमें नज़र आती हैं, लेकिन बस पाल शैली है जिसमें पाल शैली जो बौद्ध धर्म से संबंधित थी, लेकिन जैन शैली, गुजरात शैली, अभ्रंश शैली, ये सभी जो शैलियाँ हैं, ये तीनों शैलियाँ जैन धर्म से संबंधित हैं। तो वैसे ये शैलियाँ पढ़ने में एक दूसरे से संबंधित हैं, एक जैसी ही लगती हैं, लेकिन इनके नामकरण में सबसे ज़्यादा मतभेद है, इवन अभी भी है। तो अब हम बात करते हैं पाल शैली की। पाल शैली, लेकिन जो एलोरा है, एलोरा के भित्ति चित्रों के बाद इन पोथियों का निर्माण स्टार्ट हो गया था, पोथियों की लिखना, ग्रंथों का लिखना शुरू हो गया था। और ये सचित्र पोथियाँ, ये ये सचित्र ग्रंथ जिनके अंदर हमें चित्र भी प्राप्त हुए हैं, ये मेनली बंगाल, नेपाल, बिहार, इनमें इनकी रचना हुई थी, क्योंकि पाल शैली के जो मेन केंद्र थे वो यही थे, बंगाल, नेपाल और बिहार। तो हम बात करते हैं पाल शैली की। पाल शैली में ही कहीं देवी देवताओं का चित्रण हुआ, कहीं भगवान बुद्ध का चित्रण हुआ, तो ये सब जो हैं ये ये पोथी चित्रों में हुआ। तो बात करते हैं पाल शैली के बारे में। पाल शैली लामा तारानाथ जो एक तिब्बती इतिहासकार थे, उन्होंने बताया कि नौवीं शताब्दी में पूर्वी भारत में, पूर्वी भारत दैट मीन्स बंगाल में, एक नवीन शैली ने जन्म लिया था, एक नवीन शैली का जन्म हुआ था जो पूर्वी शैली कहलाने लगी थी। लेकिन पूर्वी शैली इसका नाम थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था, इसीलिए क्योंकि वो इसलिए नहीं लग रहा था क्योंकि नौवीं शताब्दी में ये जो शैली थी, जो सामने आ रही थी शैली, उसका संबंध पाल शासकों से था। दैट मीन्स नौवीं शताब्दी में पाल शासक थे और पाल शासकों के टाइम पीरियड की बात है जब ये शैली, जब ये शैली उत्पन्न हो रही थी, मतलब जब ये शैली चरम सीमा पर आने उफान ले रही थी। तो इसीलिए इस शैली का पाल शासकों के टाइम में उत्पन्न होने के कारण इस शैली का नाम पाल शैली पड़ा। ये कोई लर्न करने की चीज़ नहीं है कि इसको पाल शैली ही क्यों नाम दिया गया ये, लेकिन जनरल नॉलेज में हम लोगों को पता होना चाहिए पढ़ते समय, क्योंकि पाल शासकों के टाइम में चलने के कारण इसका नाम पाल शैली रखा गया। पाल शैली के जो पाल वंश के जो संस्थापक थे, पाल वंश के संस्थापक का नाम था गोपाल पाल, जिनके कारण ये पाल शैली चली।
हम्म और पाल शैली में जो चित्र बने हैं वो अधिकतर दृष्टांत चित्र बने हैं। दृष्टांत, ये क्वेश्चन आ जाता है exam में कि पाल शैली में कैसे चित्रों का निर्माण हुआ, तो पाल शैली में दृष्टांत चित्रों का निर्माण हुआ। अब मेरे माइंड में क्वेश्चन आता है या आपके भी समझ में आएगा कि ये दृष्टांत है क्या, दृष्टांत चित्र चित्र होते कैसे हैं। दृष्टांत चित्र, दृष्टांत उसको कहते हैं जो किसी भी नई बात को कहने के समय या अपनी सत्यता को सिद्ध करने के लिए, अपनी कि मेरी बात सच है ये सिद्ध करने के लिए उससे मिलती जुलती कोई पुरानी घटना हो या कोई पुरानी बात हो जिससे लोगों के बारे में जानकारी हो, उसको कहते हैं दृष्टांत। उसको कहते हैं दृष्टांत। तो जो पुरानी घटना है उनके आधार पर चित्र जो बने उन्हें कहते हैं दृष्टांत चित्र, जिनके बारे में लोगों को जानकारी हो, ऐसे चित्र बोले जाते हैं दृष्टांत चित्र। तो पाल शैली में दृष्टांत चित्र निर्मित हुए थे। पाल शैली में जो चित्र थे वो ताड़पत्र पर बनते थे। और ताड़पत्र होता क्या था? ताड़पत्र एक पेड़ है जिसके पत्तों को सुखाकर उसमें छाया में सुखा लिया जाता था और सुखाने के बाद इनके ऊपर लिखा जाता था, चित्र बनाए जाते थे, इन्हें पोथियों का रूप दिया जाता था, किताबों का रूप दिया जाता था। और दृष्टांत चित्र, इसमें दृष्टांत mahatma buddha से रिलेटेड पहले भी जो घटना हो चुकी थी पाल शैली में बौद्ध धर्म से संबंधित थी ये पाल शैली, और पाल शैली में mahatma buddha से रिलेटेड चित्र बने थे। तो mahatma buddha की जो पुरानी घटनाएँ थीं, हम तो बात नहीं कर रहे जातक कथाओं के बारे में, जातक कथाओं के बारे में हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ बात कर रहे हैं mahatma buddha से रिलेटेड जो घटनाएँ थीं या कोई भी mahatma buddha ने जहां उपदेश दिया या mahatma buddha उपदेश देते हुए कि इस वृक्ष के नीचे उपदेश दे रहे हैं, या कोई भी mahatma buddha से रिलेटेड, क्योंकि mahatma buddha तो हुए थे ये सभी जानते थे, और mahatma buddha से रिलेटेड घटनाएँ कि बोधि वृक्ष के नीचे mahatma buddha ने mahatma buddha उपदेश दिया करते थे, इस तरह की जो चीजें थी ये भी लोगों में मान्य थी। तो दृष्टांत चित्र, दृष्टांत चित्र यही हो गए कि mahatma buddha से रिलेटेड जो घटनाएँ mahatma buddha के साथ घट चुकी थीं, भगवान बुद्ध के साथ, जैसे भगवान बुद्ध का उपदेश देना है, बौद्ध भिक्षुओं के चित्र बनाना है, तो ये जो थे ये दृष्टांत चित्र कहलाते हैं। तो पाल शैली में दृष्टांत चित्र निर्मित हुए।